महराश्ट के सीम एक नाशन दिन एक बार फिर से महराश्ट के पूर्व सीम उधम ठाकरे पर बड़ा पलटवार किया है उनको सीरे तोर पर हिदायत देते हुए ये कह दिया कि अब क्या पाकिस्तान से हमें सर्टिफिकेट लेने की जरूरत पड़ गई है नमस्कार आप देख रहे हैं दन्यूस और मैरानी गुपता आपके साथ आपको बता दें कि महराश्ट से इस वक्त की बड़ी ख़बर सामने आ रही है बता दे कि पूर्व सीम उदव ठाकरे को लेकर के जम करके निशाना साधत हुए नजर आ रहे हैं महराश्ट के सीम एक नाश्रिंदे उन्होंने ये कहा है कि हमें डसाइट करने के लिए पाकिस्तान के परमिशन या फिर पाकिस्तान के सर्टिफिकेट की आवश्चता नहीं है कि शिवसेना किस की है क्योंकि इलेक्शन कमिशन ने ये फैसला कर दिया है बता दे दरसल उदाव ठाकरे ने हाल ही में एक रैली की थी और इसमें वो ये कहते है कि कोई भी बता देगा पाकिस्तान भी बता देगी कि आखिर शिवसेना किस की है इसी के साथ उन्होंने इस दोरान केंदर सरकार पर भी हमला बोला था और इलेक्शन कमिशन को मोतिया बिंद हो गया है ऐसा तक कह दिया था आपको बता दे कि election commission देश की सरवोच संस्थाओं में से एक संस्था है जो की election को लेकर के तमाम तरीके के data बनाती है और कैसे चुनाव होंगे कैसे ये चुनाव को महत्वपूर बनाया जाता है तमाम तरीके की चीजे करती है लेकिन इस तरीके की किसी बड़ी संस्था को उध नाश्षिंदे की नाम करती बता दे कि महरास्ट के पूर्वस मुख्यमंत्री उधाम ठाकरे ने एक जनसभा में ये कहा कि असली शिवसेना किसकी है ये तो पाकिस्तान भी बता देगा इस पर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री ने अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की है उन्होंने कहा कि ये तैय करने के लिए पाकिस्तान के प्रमार पत्र की आवर्शकता नहीं है बता दे कि अस वक्त की बड़ी अपडेट है दरसल महरास्ट के जलगाओं में 23 अप्रेल रविवार को आयोजित एक जनसभा में उधाम ठाकरे ने ये कहा कि उन्हें लोगों से म चुनाव होते हैं तो ये सरकार गिड़ जाएगी यानि कि शुन्दे और फणनविस की जो सरकार है वो गिड़ जाएगी और उधाम ठाकरे की सरकार बन जाएगी यहाँ पर गौर करने वाली बात ये हो जाती है कि जब पिछले बार विधान सभा के चुनाव हुए थे महरा ये सरकार बनती है तो देवेंद्र फणनविस ही महराष्ट के मुख्यमंत्री होंगे लेकिन इसके बावजूद जो है इसको ले करके वहाँ पर तूट मज जाती है और इसके बाद शिवसेना जो है बीजपी से अपना गदबंधन तोड़ करके उधाव ठाकरे सीम बन जात उधाव ठाकरे पर निशाना साधते हुए उन्हें ने कहा कि लगाओं में किसी ने कहा है कि पाकिस्तान को भी पता चल जाएगा कि असले शिवसेना किसकी है ये दुरभाग यपूर और बेहत दुख़द है कि शिवसेना किसकी है ये तै करने के लिए पाकिस्तान के प्रमा उधव गूट ने सुप्रीम कोट का रुक किया बतादे कि एलेक्शन कमिशन के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोट में आचिकादार की गई और वहाँ पर भी यही सवाल उठाया गया कि आखिर शिवसेना किस की है आपको बतादे कि शिंदे और उनके समर्थक विधायकों की ब बीते दिन ये दावा किया था कि अगले 15 से 20 दिरों में शिंदे फर्णनविस की सरकार गिड़ चाएगी बतादे कि महरास्ट में शिंदे फर्णनविस सरकार की डेट वारेंट जारी हो चुकी है सिर्फ तारीख का एलान होना बाकी है मैंने पहले भी कहा था कि शिंदे सरक परवरी में गिड़ जाएगी लेकिन सुप्रीम कोट के फैसले में देरी की वज़े से सरकार की लाइफ लाइफ लाइन बढ़ गई है आपको बता दें ये तमाम बाते संजराउत के द्वारा कही गई है हाला कि इस पर अब उधाम ठाकरे की प्रतिक्रिया भी सामने आ चु लेकिन सच ये है कि मैंने सीम की शपत के अनुसार किसी भी धर्म के साथ अन्याय नहीं किया है आपको बता दें कि महाविकास अगारी में अन्सेपी कॉंग्रेस के साथ शवसेना भी शामिल थे और कहीं न कहीं इन तीनों ही पार्टियों में अपनी अपनी खेस्तान चलती लगातार इनके मंत्री और कई सारे ऐसे नेता हैं जिन पर करप्शन के भी आरोप लगे हैं और इस समय वो जेल में हैं जिस तरीके से महाविकास अगारी सरकार में महराश्ट चल रही थी इससे जनता कहीं न कहीं तरस्त थी क्योंकि अब जो तमाम चीज़ें देखने को मिल होती है और ये भीड दर्शाती है कि महरास्ट में एक नाश्ट की सरकार से वहां के लोग कितने जादा खुश हैं आपको बता दे कि जस तरीके से रैली में उद्व ठाकरे ने ये कहा है कि चुनाव आयों को मोतिया बिंद हो गया है मोतिया बिंद से पीडित है जिसकी वज में बेचैनी थी और ये साफ तोर से दिखाई दे रही थी क्योंकि जो संजर आउथ है राजसभा सांसा दुधर गूट के उन्होंने तो ये तक आरोप लगा दिया था कि जो चुनाव चिन वगयरा आवंटित किये गए हैं उसमें बहुत बड़ी डील हुई है और इस डील इस क्लेम को लेकर के भी काफी जादा महरास्ट में सियासत गर्माई थी इसी के साथ ही अगर बात करें शुन्दे गूट की ओर से तो उनका हमेशा से कहना है कि ये जो फैसला रहा है उसका हम समान करते हैं लोगों में जश्न का महाल है क्योंकि एलेक्शन कमिशन ने सच्च किया था और उन्होंने कहा था कि ये जो फैसला है वो लोगतंत्र की जीत को दरशाता है क्योंकि एलेक्शन कमिशन ने साफ और स्पस्टिकरन तरीके से यानि कि क्रिस्टल क्रियल तरीके से ये फैसला सुनाया है कि शिवसेना किसकी है और किसका हग शिवसेना पर बनता है आपको बता दे कि जब महराष्ट में देखने को मिला था कि एकना शुंदे ने यावाज उठाई थी कि लगातार M.V.A. के अधीन में जो सरकार महराष्ट में चल रही है उसमें कही सारे हितों को अंदेखा किया जा रहा है कही सारे विकास के कामों को रोका जा रहा है और खा ठाकरे के दिखाए गए आदर्शों का समान कर रहे हैं उनके दिखाए गए मारगों में चल रहे हैं और जो उनकी सोच है उनकी विचार धारा है उसी को ले करके ही वो महराष्ट के आगे का विकास करना चाहते हैं जब से एकना शुंदे और देविंद्र फणनविस की सरका महराष्ट में बनी है तब से देखने को मिल रहा है कि जो इतने भी रुके काम थे चाहे फिर वो मेट्रों के काम हो हाइबेस के काम हो सारे काम पूरी गती के साथ वहाँ पर होना शुरू हो गया है यह चीज़ा दर्शाती है कि आखिर M.B.A. सरकार जो चल रही थी महराष्ट में उस चीज़ों को लेकर के आपस में ही खीस्तान थी क्यूंकि यह सोचने वाली बात होती है कि जब 3 पार्टियां एक साथ अगर शासंत करती है तो जाहिर तोर पर किसी पार्टी की कोई सोच होती है किसी अन्य पार्टी की कुछ और सोच होती है लेकिन अब जो सरकार चल रही है उसमें दोनों का ही सोच और दोनों की विचारधारा एक है जिसकी वज़े से लगातार महरास्ट में जो विकास के कारे है ये देखने को मिल फिलाल जिस तरीके से उदर ठाकरे ने अपने संबोधन के दौरान पाकिस्तान का नाम लिया और ये कहा कि पाकिस्तान भी बता देगी कि असले शिव से ना कौन है तो इसको लेकर के भी जंता भी काफी जादा भड़की हुई दिखाई दे रही है और उनका भी कहना है कि हमें पाकिस्तान से किसी बात का प्रमाण लेने की आवजशक्ता नहीं पड़ती फिलाल इस ख़बर को लेकर क्या आपकी क्या राय है हमारे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं आगे के और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले